नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मॉडर्न indian history के इस लेक्चर सीरीज में आज हम डिस्कस करने वाले हैं भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में 1920 के दशक में क्या चल रहा था। मेरा नाम है Dr Mahipal Singh Rathore और ये लेक्चर मेनली कॉन्सेंट्रेट करेगा आज swarajists के history पर। तो स्वराजिस्ट कौन थे, क्या चाहते थे, कांग्रेस से अलग क्यों हुए, इन्हीं सब पॉइंट्स को हम डिटेल में आज डिस्कस करने वाले हैं। ध्यान रखिएगा कि स्वराजिस्ट पर अक्सर लोग ध्यान देते नहीं हैं, केवल नो चेंजर Pro-Changers आप पढ़कर दो लाइन उसको छोड़ देते हैं, ऐसा मत कीजिए। स्वराजिस्ट पर क्वेश्चंस आने की बहुत संभावना रहती है क्योंकि इन्होंने लेजिस्लेटिव असेंबली में बहुत कुछ किया था, बहुत कुछ नहीं भी किया था, उस पर थोड़ा सा फोकस आज रखना। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूं कि Unacademy ऐप पर आप मुझे जरूर फॉलो कीजिए। जितनी भी स्पेशल क्लासेस हैं जो कंप्लीटली फ्री हैं उनके अपडेट्स आपको वहां प्राप्त हो जाएंगे। तो इस शनिवार को मेरी दो स्पेशल क्लासेस होने वाली हैं, उनके लिंक आपको नीचे फर्स्ट कमेंट में मिल जाएंगे, उन्हें जरूर ज्वाइन कीजिए। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको pathfinder underscore UPSC Telegram channel पर मिल जाएगा। अगर आप Unacademy सब्सक्रिप्शन को अवेल करना चाहते हैं तो ये एक बहुत ही बेहतरीन मौका है। UPSC एग्जाम की तैयारी के लिए हमने एक ऐसा इकोसिस्टम तैयार कर दिया है जहां पर अब आपकी तैयारी का कोई भी हिस्सा पीछे नहीं छूटने वाला है, चाहे वो ऑप्शनल हो, चाहे वो मेंस की टेस्ट सीरीज हो, सब कुछ हमने इस एक सब्सक्रिप्शन में जोड़ दिया है। That is the combo subscription. और ये अब 57 भी नहीं, अभी आपको केवल 49,680 रुपीज में पड़ जाएगा। अगर आप महिपाल कोड यूज करेंगे तो आपको 10% इसमें डिस्काउंट मिल रहा है। तो याद रखिए कि इसमें आपको ये सारी सुविधाएं मिलने वाली है, जैसे कि क्लासेस, मेंस, प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज, किताबों का सेट, ऑप्शनल की क्लास और ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज भी, जो और कोई प्लेटफॉर्म आपको अवेलेबल नहीं करवाता है। तो ये सारी सुविधाएं कॉम्प्रिहेंसिव तैयारी के लिए आपको चाहिए तो आप Unacademy सब्सक्रिप्शन को अवेल कीजिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और याद रखना कि ये ऑफर केवल सेकेंड अगस्त तक वैलिड है, 28 जुलाई तक होने वाला था, लेकिन स्टूडेंट्स की इतनी डिमांड है तो हमने इसे कुछ दिन के लिए और एक्सटेंड कर दिया है। सेकेंड अगस्त ऑनवर्ड्स यहाँ पर प्राइस हाइक होने वाला है। अब पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि महात्मा गांधी के लीडरशिप में नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की शुरुआत करी गई थी 1920 में, और फरवरी 1922 में ये मूवमेंट समाप्त हो जाता है ड्यू टू चौरी चौरा इंसिडेंट। अब ये जैसे ही मूवमेंट समाप्त हुआ तो ज़्यादातर बड़े नेताओं को जेल में डाल दिया गया, गांधी जी को भी अरेस्ट कर लिया गया। और ये मूवमेंट खत्म होते ही, असहयोग आंदोलन के खत्म होते ही, कांग्रेस के जो बाकी बचे नेता थे जो जेल में नहीं गए थे या फिर जो सीनियर लीडरशिप है, उनमें एक डिबेट छिड़ जाता है कि आखिर अब राष्ट्रीय आंदोलन का भविष्य कैसे तय किया जाए। गांधी जी और अन्य नेताओं को जेल भेजे जाने के बाद जो पीछे बचे कांग्रेस के नेता हैं वो थोड़े से हताश थे, जनता डिमोरलाइज थी, क्योंकि एक इतना बड़ा आंदोलन है जो शानदार मोमेंटम के साथ चल रहा था, बहुत ही अच्छा जा रहा था, अचानक उसमें ब्रेक लग गया चौरी चौरा इंसिडेंट के कारण। तो लोगों को तो लग रहा था कि आज़ादी मिल जाएगी एक दो साल के अंदर अंदर, और अब अचानक से गांधी जी और सारे नेता जेल में थे और जनता को कह दिया गया कि अब आप अपने घर जाओ, अभी फिलहाल के लिए सारा आंदोलन खत्म, कोई सिविल डिसोबीडियंस, कोई नेशनल, कोई नॉन कोऑपरेशन नहीं होने वाला है। तो अब कांग्रेस के नेता राष्ट्रीय आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए एक रास्ते की तलाश में थे।
अब 1920 में क्या हुआ था कि जो रिफॉर्म्स आए थे, मोंटेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स, उनके अनुसार चुनाव हुए थे, लेकिन तब क्या चल रहा था, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, तो किसी भी कांग्रेस नेता ने इन चुनावों में हिस्सा नहीं लिया था। तो इस प्रकार से इन्होंने लेजिस्लेटिव काउंसिल्स को बहिष्कृत कर दिया था और इन काउंसिल्स में अब कोई भारतीय रिप्रेजेंटेशन नहीं था, मतलब कोई इक्का दुक्का भारतीय लोग थे जो वैसे ही आंदोलन से जुड़े हुए नहीं थे, वो कंप्लीटली ब्रिटिशर्स की साइड में थे, ऐसे कुछ लोग यहाँ पर शामिल थे। तो कांग्रेस के नेताओं में अब ये सुगबुगाहट शुरू होती है कि क्यों ना हम लेजिस्लेटिव काउंसिल्स के चुनाव को लड़ें और 1923 में जो अगले चुनाव होने वाले थे उनकी तैयारी करी जाए, क्योंकि कई नेता अब ये मानते थे कि गांधी जी का जो ये रास्ता है ये लंबे समय तक सस्टेनेबल नहीं है। कैसे? देखो, इतने सारे लोगों को कहना कि सड़कों पर आओ, आंदोलन करो, डेली रैली करो, चरखा चलाओ, ये छः महीने एक साल के लिए चल जाएगा, लेकिन इसको आप पाँच छः साल नहीं चला सकते हो। तो अगर आपको एक लंबे समय तक मास मूवमेंट चलाना है तो वो पॉसिबल ही नहीं है। एक मास मूवमेंट एक फिक्स समय अवधि तक चल सकता है, लोगों में भी एक जोश होता है, ओवर द टाइम वो जोश थोड़ा नीचे आ जाता है और जनता को भी अपना काम धंधा करने के लिए टाइम चाहिए। आप सबको ये नहीं कह सकते कि अपना जीवन साइड में रखकर आप केवल आंदोलन करते रहो पूरे दो तीन साल, it is not possible, practical नहीं है वो। तो कांग्रेस में अब कई नेता ये कहने लगे कि ये सिविल डिसोबीडियंस और नॉन कॉपरेशन जो है अभी फिलहाल के लिए इनको साइड में रखा जाए टेम्परेरीली, और हम जो है हमारे पुराने जो दूसरे तरीके हैं मॉडरेट्स वाले उनको वापस लेकर आते हैं, काउंसिल में पार्ट लेना स्टार्ट करते हैं। इन्होंने ये नहीं कहा कि गांधी जी पूरी तरह से गलत थे, बस इन्होंने ये कहा कि जब भी ऐसा बड़ा आंदोलन चलेगा तो उसके पहले एक बीच में गैप होना जरूरी है ताकि जनता आराम कर सके, रेस्ट कर सके, री इन्विगोरेट हो सके, फिर से एक नया जोश जगाया जा सके जनता के अंदर। तो भविष्य की रणनीति क्या हो इसको लेकर विवाद इतना बढ़ गया कांग्रेस में कि एक टाइम ऐसा आ गया कि कांग्रेस ऑलमोस्ट स्प्लिट होने के कगार पर आ गई। तो इसमें दो बड़े-बड़े गुट बन जाते हैं, आपको दोनों के नेताओं के नाम अच्छे से पता होने चाहिए। याद रखिएगा, देशबंधु चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू, ये दो ऐसे नेता थे जिन्होंने कहा कि काउंसिल में शामिल होना चाहिए, चुनाव लड़ने चाहिए। तो चितरंजन दास जो हैं ये बंगाल के एक बहुत बड़े वकील थे, दोनों ही वकील थे, मोतीलाल नेहरू भी एक बहुत बड़े वकील थे। इन दोनों ने अपनी लीगल प्रैक्टिस छोड़ दी थी राष्ट्रीय आंदोलन में शामिल होने के लिए और इनकी बहुत अच्छी प्रैक्टिस थी, ये दोनों टॉप लेवल के वकील थे। आपको अगर याद हो तो मैंने शायद बताया नहीं, पता नहीं पिछले लेक्चर्स में, कि चितरंजन दास ने औरबिंदो घोष का केस लड़ा था। कौन सा? अलीपुर कॉन्स्पिरेसी केस, याद है ना आपको? हमने मिलिटेंट नेशनलिज्म वाला जो चैप्टर पढ़ा था उसमें अगर आपको याद हो तो अरबिंदो घोष पर केस चला था और वो बच गए थे, उनको सजा नहीं हुई थी। तो उनको बचाने वाले जो वकील हैं वो यही थे, चितरंजन दास। और मोतीलाल नेहरू भी एक बहुत बड़े वकील थे इलाहाबाद के। चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू कांग्रेस पार्टी में गांधी जी के समकक्ष थे। अगर आप एज को देखो, एक्सपीरियंस को देखो, तो कांग्रेस पार्टी में इनका लेवल बर-, लगभग बराबर था। वो बात अलग है कि अब एनसीएम चलाने के बाद गांधी जी पूरे देश में फेमस हो गए थे, तो गांधी जी की जो फैन फॉलोइंग है वो अलग ही लेवल की थी। बट अगर आप कांग्रेस पार्टी में देखेंगे तो ये दोनों ही नेता उनके समकक्ष थे, सेम उम्र के थे और दोनों सक्सेसफुल लॉयर थे, दोनों बहुत अच्छे वकील थे और इन्होंने अपनी प्रैक्टिस भी छोड़ दी थी और अपने घरों को भी बेच दिया था ताकि राष्ट्रीय आंदोलन में सहायता हो सके। तो ये पहले मॉडरेट हुआ करते थे, और मॉडरेट्स या नरम दल के नेता जो हैं वो पूरी तरह से नॉन कॉपरेशन जैसे रास्तों के खिलाफ थे। लेकिन फिर भी इन दोनों नेताओं ने 1920 में गांधी जी को अपना समर्थन दिया था, उनको सपोर्ट किया। ये दोनों ही गांधी जी को एडमायर करते थे, उनकी बहुत प्रशंसा भी करते थे। लेकिन अब इन नेताओं का ये मानना था कि वक्त आ गया है कि हम इन लेजिस्लेटिव काउंसिल में जाएं और चुनाव का बॉयकॉट बंद कर दें। तो चुनाव में हिस्सा लेकर इन काउंसिल्स में जाकर हम ये दुनिया को बताएंगे कि किस तरह से ये लेजिस्लेटिव काउंसिल केवल नाम की काउंसिल है, इसमें भारतीय लोगों का कुछ भी योगदान नहीं है, ना ही इसमें भारतीयों के अनुसार देश की सरकार चल रही है। तो these are sham parliament. Sham का मतलब होता है झूठा पार्लियामेंट, एक तरह की पार्लियामेंट थी ये। तो इनका ये कहना था कि ये शैम पार्लियामेंट है, केवल नाम की पार्लियामेंट है और इस पर जो पर्दा डाला हुआ है झूठ का, इसको हम हटा देंगे। हम ये दुनिया को बता देंगे कि ये ब्यूरोक्रेसी ही है, ब्रिटिश ब्यूरोक्रेसी जो एक तरह से देश को चला रही है। तो ये लेजिस्लेटिव काउंसिल लाना, मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स लाना, ये सब कोई काम का नहीं है। और इनकी एक और बात ये थी कि ये काउंसिल में जाकर काउंसिल का काम ऑब्स्ट्रक्ट करना चाहते थे, यानी कि जैसे संसद में आज के समय में हंगामा वगैरह होता है, तो इनका भी वही मकसद था कि इन काउंसिल में जाकर कोई भी काम नहीं होने देना, या फिर जो भी सरकार कानून लाना चाहती है उसको ब्लॉक करना, ऑब्स्ट्रक्शनिस्ट काम करना चाहते थे। तो सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने कहा कि अगर हम ऐसा करते हैं तो ये नॉन कॉपरेशन से कोई धोखा नहीं है, नॉन कॉपरेशन हम कंटिन्यू करेंगे आने वाले समय में, लेकिन अभी जब तक नॉन कॉपरेशन में जनता को इन्वॉल्व नहीं कर सकते, जब तक थोड़ा जोश जगाने में टाइम चाहिए, तब तक के लिए ये आज़ादी की इस लड़ाई में एक नया फ्रंट हम खोल देते हैं। एक नई लड़ाई है, आज़ादी की जो ओवरऑल बड़ी लड़ाई चल रही है उसमें एक छोटी लड़ाई यहाँ पर भी हम चालू कर देते हैं। इन नेताओं का यह भी कहना था कि कांग्रेस के सदस्य अगर काउंसिल चुनाव में हिस्सा नहीं लेते, फिर भी काउंसिल के चुनाव तो हो रहे हैं, काउंसिल तो काम करेगी, फायदा किसको हो रहा है? जो छोटे मोटे पॉलिटिकल पार्टीज हैं जिनका कोई वजूद नहीं है जमीनी स्तर पर, वो इन चुनाव को जीतकर काउंसिल मेंबर बन रहे हैं और कुछ भी काम नहीं कर रहे हैं। तो लोग तो फिर भी वोट देंगे जिनको वोट देना है, क्योंकि उस समय याद रखना कि केवल अमीर लोग वोट दे सकते थे, बहुत सारी कंडीशंस थी, याद है ना आपको, मैंने बताया था टैक्स पे करना चाहिए या जमीन के मालिक हो तभी आप वोट दे सकते हो। तो वोट जिनको देना है वो तो देंगे, ऐसा तो है नहीं कि आम आदमी यहाँ वोट दे रहा है। तो कुल मिलाकर चुनाव में हिस्सा ना लेकर कांग्रेस ही कमजोर हो रही है। एक नुकसान ये भी हो रहा था कि जब कांग्रेस ने चुनाव में हिस्सा नहीं लिया तो 1920 में ज्यादातर लोग जो चुने गए थे, भारतीय लोग, नॉन ऑफिशियल्स, वो सारे के सारे अंग्रेजों के कठपुतली थे, यानी कि जिसको ब्रिटिश चाहते थे उनको पहुंचा दिया गया था काउंसिल्स में, और जो भी ब्रिटिश गवर्नमेंट कानून लाना चाहती थी वो उस पर ओके कर देते थे, येस वोट दे देते थे। तो कुल मिलाकर गवर्नमेंट जो है वो ये दुनिया को दिखाती थी कि देखो भारतीय सदस्य हैं वही तो हमारे कानूनों पर ओके कर रहे हैं, हम तो कानून पास करवा रहे हैं सारा यहाँ से लेजिस्लेटिव काउंसिल से, तो ये तो भारत के चुने हुए लोग हैं, जबकि अल्टीमेटली वो जितने भी चुने हुए लोग थे वो सब ब्रिटिश कठपुतली होते थे। तो कांग्रेस को ये भी बात अच्छी नहीं लग रही थी, इन नेताओं को ये बात अच्छी नहीं लग रही थी कि जो सच्चे नेता हैं देश के, जमीन से जुड़े हुए, वो इन काउंसिल्स में नहीं पहुंच रहे, तो ये जो दूसरे लोग हैं ये मिसचिफ कर रहे हैं, यानी कि गलत काम कर रहे हैं।
अब इसी माहौल में दिसंबर 1922 आ जाता है और यहाँ पर कांग्रेस का सेशन होता है गया। गया कहाँ पर है? बिहार में। तो गया सेशन काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखना। मैं जो भी इंपॉर्टेंट सेशन है कांग्रेस के आपको बता देता हूं, प्लीज अपने नोट्स में उनको हाईलाइट करिए और कोशिश करो कि 10-20 साल के सेशन एक साथ कहीं लिख लो। जैसे 1900 तक के सेशन एक साथ लिख लो, 1920 तक के एक जगह लिख लो, फिर ये नॉन कॉपरेशन मूवमेंट से लेकर 1930 तक जो भी आएंगे इंपॉर्टेंट उनको एक टेबल में लिख लो। तो इस प्रकार से सेशन और उनका प्रेसिडेंट कौन था और क्या इंपॉर्टेंट इवेंट वहां पर होता है ये आपको मालूम होना चाहिए। तो इस दिसंबर 1922 के गया सेशन में कांग्रेस सेशन को चेयर कर रहे थे, प्रेजाइड कर रहे थे सी आर दास, सेक्रेटरी थे मोतीलाल नेहरू। इन दोनों नेताओं ने काउंसिल चुनाव लड़ने का अपना प्रस्ताव कांग्रेस सेशन के सामने रखा और इनका स्लोगन बड़ा शानदार था, आइदर मेंडिंग और एंडिंग द काउंसिल। तो या तो इन काउंसिल्स में जाकर इनको पूरा बदल देंगे या फिर इनको खत्म कर देंगे, ये इनका नारा था। दास और नेहरू के इस प्रोग्राम का विरोध किया कांग्रेस के कुछ अन्य प्रमुख नेताओं ने, जिनमें सबसे बड़े नाम थे वल्लभ भाई पटेल, राजेंद्र प्रसाद और चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। और इन्हें कहा गया नो चेंजर, क्योंकि ये प्रोग्राम में चेंज नहीं चाहते थे। तो ये बन गए प्रो चेंजर और ये बन गए नो चेंजर, क्योंकि इनको वही प्रोग्राम चलाना था जो गांधी जी बताकर गए थे। तो प्रो चेंजर क्या कहना चाहते थे कि काउंसिल्स में री एंट्री होनी चाहिए, चुनाव में हिस्सा लो। नो चेंजर कहते थे कि बॉयकॉट करो काउंसिल को, जैसा हमने असहयोग आंदोलन में किया था वही कार्यक्रम आगे चलाया जाए। अब ये नो चेंजर्स के भी अपने रीजन थे, ये ऐसे ही विरोध नहीं कर रहे थे, इनके भी कुछ रीजन थे। रीजंस क्या थे मैं आपको बताता हूं, आपको लिखने भी पड़ सकते हैं मेंस में, तो ध्यान से सुनना। पहली बात, गांधी जी क्या कहकर गए थे कि कंस्ट्रक्टिव वर्क वर्क होना चाहिए जनता के बीच में। कंस्ट्रक्टिव वर्क का मतलब है कि जनता को जागृत करो, गांव-गांव जाओ, उनको बताओ कि आज़ादी क्या है, स्वराज क्या है। लोगों को मालूम ही नहीं है कि स्वराज क्या होता है, उन्हें कुछ नहीं पता। उन्हें पता था कि भाई हमारे गांव में पहले इसका रूल था, अब अंग्रेजों का रूल हो गया, हमारा जीवन तो वैसे ही चल रहा है। तो इस तरह की अज्ञानता जहां फैली हुई है वहां पर ज्ञान का प्रकाश लाया जाए। ये जो आज़ादी का आंदोलन केवल शहरों तक या छोटे टाउन्स तक सीमित है, इसको गाँव गाँव में ले जाया जाए और इसके लिए बहुत कुछ करना पड़ेगा, ग्राउंड वर्क की जरूरत है। दूसरा, अगर हम अंग्रेजों की सरकार में शामिल हो जाते हैं तो ये आंदोलन का जो स्पिरिट है उसको खत्म कर देगा। तो जो आंदोलन के अंदर जो जोश जगाया हमने लोगों में, अभी तो एक साल पहले तक तो कह रहे थे कि अंग्रेजों के सपोर्ट में कुछ नहीं करेंगे, कोर्ट का बहिष्कार करो, स्कूल का बहिष्कार करो, और अब वही नेता एक साल बाद जाकर अंग्रेजों के साथ वहां लेजिस्लेटिव काउंसिल में बैठेंगे, तो जनता में क्या इमेज बनेगी हमारी। तो कुल मिलाकर ये आंदोलन के पूरे स्पिरिट के खिलाफ हो जाएगा। तीसरा और सबसे बड़ा कारण था पॉलिटिकल करप्शन। No-Changers का एक मानना था कि अगर हम ब्रिटिश सरकार के साथ जाकर इनका सहयोग करते हैं काउंसिल में, तो वो अल्टीमेटली हम उनके कॉन्स्टिट्यूशन को सपोर्ट दे रहे हैं जिस कॉन्स्टिट्यूशन से हम सहमत नहीं है। मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म से कांग्रेस सहमत नहीं थी, लेकिन अगर हम चुनाव लड़ते हैं तो इसका मतलब है कि हम उस मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म पर अपना ठप्पा लगा रहे हैं, हम उनके कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार काम कर रहे हैं और सरकार के साथ सहयोग कर रहे हैं। तो आज नहीं तो कल हम इस पूरे सिस्टम का हिस्सा बन जाएंगे और ब्रिटिश गवर्नमेंट कहीं ना कहीं किसी ना किसी नेता को लालच देके कि आपको इस कमेटी का अध्यक्ष बना देंगे, आपको वहां एम्बेसडर बना देंगे, इस प्रांत का आपको ये टॉप पोजीशन दे देंगे, इस तरह की पॉलिटिकल करप्शन के कारण आंदोलन को कमजोर कर सकते हैं, लोगों को थोड़ा सा एंटाइज कर सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा रीजन था इन No-Changers का। तो फाइनली No-Changers ये कहते थे कि देखो हमें वही काम करना चाहिए जो हमने 1920 में शुरू किया था, यानी कि जनता के बीच में जाकर कंस्ट्रक्टिव काम। कंस्ट्रक्टिव काम का मतलब है कि लोगों को बोलो चरखा चलाओ, खादी का इस्तेमाल करो, स्वदेशी पहनो, विदेशी सामान का बहिष्कार करो और अपने यहाँ के स्कूल कॉलेज खोलो और अगले डिसोबीडियंस मूवमेंट के लिए तैयार हो जाओ। तो 4 साल बाद हो, 5 साल बाद हो, जब भी हो, तब तक लोगों को मेंटली, फिजिकली और इकोनॉमिकली उसके लिए तैयार करना है। तो ये जो जनता को जागृत करने का जो ग्राउंड लेवल का काम है, इसमें टाइम लगेगा, एफर्ट लगेगा, लेकिन ये नहीं हो सकता अगर हम जाकर लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में अंग्रेजों के साथ में बगल में उनके बेंचेस पर बैठ जाएं। तो सभी पक्षों ने अपनी बात रखी और गया सेशन में मोतीलाल नेहरू और सी आर दास का जो प्रस्ताव था वो मेजॉरिटी से हार गया, क्योंकि कांग्रेस सेशन में लगभग 2600 डेलीगेट थे, उनमें से ऑलमोस्ट 1800 ने वोट डाला No-Changers के फेवर में और केवल 900 लोगों ने वोट डाला Pro-Changers यानी swarajists, इनको आगे नाम दे दिया जाएगा, इनके फेवर में। तो जैसे ही ये वोट होता है तो उसके बाद एक स्प्लिट हो जाता है, कांग्रेस में एक छोटा सा स्प्लिट हो गया, क्योंकि सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने अपने पद से कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दे दिया और एक नई पार्टी बनाई जिसका नाम रखा इन्होंने कांग्रेस खिलाफत Swaraj Party. ये इसका ऑफिशियल पूरा नाम था। हालांकि सवाल पूछा जाएगा तो उसमें हमेशा Swaraj Party है, क्योंकि सब इसको Swaraj Party ही बुलाते थे, कोई इतना लंबा नाम नहीं इस्तेमाल करता था। तो इस Swaraj Party को इन्होंने एक नई पार्टी के रूप में बनाया, लेकिन इन्होंने कहा कि हम कांग्रेस की हर बात से सहमत हैं, बस इस बात से सहमत नहीं है कि हम लेजिस्लेटिव काउंसिल में चुनाव लड़ना चाहते हैं, दैट्स इट. बाकी सब कुछ हम कांग्रेस की राजनीति, कांग्रेस के जो आइडियल्स हैं उनको हम मानते हैं और हम कांग्रेस से जुड़े हुए हैं, कांग्रेस के पुराने नेता हैं, लेकिन इस मुद्दे पर हम अलग हैं। तो ये हम अपनी अलग पार्टी बना रहे हैं, Swaraj Party. और 1 जनवरी 1923 को इसकी स्थापना करी गई। इसके प्रेसिडेंट बने सी आर दास और सेक्रेटरी बने मोतीलाल नेहरू। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है डायरेक्टली कि कौन सेक्रेटरी था, कौन प्रेसिडेंट था। क्या करेंगे ना, देखो ऑप्शन देंगे 3-4 स्टेटमेंट, उनमें है ना इनका नाम रिप्लेस कर देंगे। तो आप 4 स्टेटमेंट पढ़ोगे, उनमें से पहले 3 स्टेटमेंट सही होंगे, आप खुश हो जाओगे, अरे ये तो सब मुझे आता है। चौथा स्टेटमेंट उसमें ये लिखा हुआ होगा कि सेक्रेटरी थे सी आर दास और प्रेसिडेंट थे मोतीलाल नेहरू, और वो चौथा स्टेटमेंट गलत होगा और आप ऑप्शन गलत कर दोगे। तो इस प्रकार से सावधान रहना कि सी आर दास जो हैं ये थे प्रेसिडेंट और मोतीलाल नेहरू सेक्रेटरी। Swaraj Party के घोषित लक्ष्य क्या थे, क्या ऑब्जेक्टिव्स थे? जैसा कि मैंने आपको बताया, Swaraj Party ने कहा कि हम कांग्रेस के प्रोग्राम को पूर्णतः स्वीकार करते हैं, सिवाय इसके कि 1923 के चुनाव में हम हिस्सा लेंगे। इन्होंने अपना एजेंडा पेश किया जनता के सामने, जिसमें इन्होंने कहा कि हम काउंसिल में पहुंचेंगे चुनाव लड़कर और वहां जाकर स्वराज या सेल्फ गवर्नमेंट के लिए हम मांग रखेंगे। अगर हमारी मांग वहां पर रिजेक्ट हो जाती है तो फिर हम काउंसिल का काम नहीं होने देंगे, we will obstruct the council अगर स्वराज की मांग पूरी नहीं करी जाती है, और हम लेजिस्लेशंस को पास होने ही नहीं देंगे, we will make the legislation through the councils impossible. तो ये इनका सीधा सा एजेंडा था कि काउंसिल में जाओ, अपनी डिमांड रखो, डिमांड पूरी नहीं होती तो दूसरा काम भी मत होने दो। अब जब इस पार्टी की इन्होंने शुरुआत करी थी तो इन्होंने ये कहा था कि देखो हम कांग्रेस के अंदर ही एक दल हैं, क्योंकि कांग्रेस में ऐसा बहुत बार हो चुका था पहले भी कि कुछ अगर अलग एजेंडा मानने वाले नेता हैं तो वो कांग्रेस के अंदर एक अपना फैक्शन, एक अपना गुट बना लेते थे ऑफिशियली कांग्रेस से अलग नहीं होते थे। सूरत स्प्लिट में पहली बार ऑफिशियली वो स्प्लिट हो जाते हैं। तो ऐसा ही कुछ यहाँ पर होने की संभावना फिर से लग रही थी और कांग्रेस को पता था कि 1907 में इस सूरत स्प्लिट के बाद इनको 10 साल लग गए थे फिर से अपने पैरों पर खड़े होने में। बीच में कांग्रेस जो है बिल्कुल अपने अस्तित्व को तलाश रही थी, कांग्रेस थोड़ी सी मतलब अस्तित्व नहीं तलाश रही थी तो कम से कम कमजोर तो पड़ी गई थी 10 सालों के लिए, जब तक गांधी जी आकर वापस ये आंदोलन वगैरह शुरू नहीं करते। तो इसीलिए कांग्रेस के कई नेता पार्टी में फूट नहीं चाहते थे। अंग्रेजों को यहाँ पर लगा कि गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, इन दोनों गुटों को आपस में लड़ाओ और दोनों को कमजोर कर दो। तो ब्रिटिश जो हैं ये कहते थे कि हाँ चुनाव लड़ो ना, बिल्कुल आपका हक है, इस तरह से स्वराज को एंटाइस करते थे। और दूसरी तरफ जो No-Changers थे उनको कहते थे कि आप जाओ, आप गांव में काम करो अच्छे से, यही अच्छा काम है। तो मतलब कुल मिलाकर अंग्रेज यहाँ पर फूट डालो और राज करो वाली राजनीति को आगे बढ़ाते हैं। दोनों ही फैक्शंस जो हैं इनको जल्दी ये बात रियलाइज हो गई कि अंग्रेज हमारी लड़ाई का फायदा उठा रहे हैं, तो इसलिए इन्होंने कुछ ही महीनों में ये तय किया कि जो भी हमारे मुद्दे होंगे उनको हम जनता के सामने मतलब पब्लिकली डिक्लेयर नहीं करेंगे। अगर कोई आपस में बात करनी भी है तो प्राइवेट में करी जाएगी, ऐसा नहीं है कि अखबारों में बयान दे रहे हैं या फिर कहीं रैली में पब्लिकली कुछ बोल दिया दूसरे गुट के नेता के खिलाफ। तो ये इन्होंने आपस में तय किया कि जो भी आपस में प्रॉब्लम्स हैं उनको बैठ कर सॉल्व करेंगे। सितंबर 1923 आते आते अब चुनाव होने ही वाले हैं, ठीक है, 1923 के अंत में चुनाव होने थे। तो कांग्रेस एक स्पेशल सेशन बुलाती है दिल्ली में और कांग्रेस के नेता ये कहते हैं कि देखो swaraj party के खिलाफ या फिर लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में चुनाव लड़ने के खिलाफ जो भी बातें हमारे नेता पब्लिक में बोलते आ रहे हैं उसको बंद किया जाए, जो भी प्रोपेगेंडा काउंसिल एंट्री के खिलाफ चल रहा है उसको बंद कर दो, अगर कोई काउंसिल में चुनाव लड़ने जा रहा है तो उसको जाने दो, कोई दिक्कत नहीं है। कांग्रेस ने एक तरह से ओके कर दिया उसके लिए। ऑफिशियली ये नहीं कहा कि जाकर लड़ो चुनाव, लेकिन कहा कि अगर कोई लड़ने जा रहा है तो उसके खिलाफ कांग्रेस पार्टी का कोई सदस्य कुछ नहीं बोलेगा। तो एक तरह से कांग्रेस ने अपने सदस्यों को इलेक्शन लड़ने की अनुमति दे दी और वोट देने की भी अनुमति दे दी। और ऑलरेडी swaraj party पिछले एक साल से काम कर ही रही थी, पूरे 1923 में इन्होंने जगह जगह जाकर अपनी बात सामने रखी और इन्होंने अपना एक मैनिफेस्टो जारी किया जिसका नाम था स्वराजिस्ट मैनिफेस्टो, और ये चुनाव के एक महीने पहले इन्होंने रिलीज किया। इसमें पूरी तरह से सरकार के विरोध में एंटी इंपीरियल टोन थी कि हमें आज़ादी चाहिए। एंटी इंपीरियल मतलब कि ब्रिटेन की जो गुलामी यहाँ पर भारत झेल रहा था उसके खिलाफ इन्होंने यहाँ पर बातें कही। नवंबर में चुनाव होते हैं लेजिस्लेटिव काउंसिल के और इसमें स्वराजिस्ट को बहुत अच्छी सफलता मिली। इन्होंने 101 में से 42 सीटें जीत ली जिन पर चुनाव होने थे। 101 इलेक्टेड सीट्स में से 42 ये स्वराजिस्ट जीत गए। किसमें? सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में। इसके अलावा राज्यों में, यानी कि प्रांत, राज्य नहीं, उस समय प्रांत कहते थे या प्रोविंस कहते थे, उन प्रोविंसेस में भी इनको बहुत अच्छी जीत मिली। जैसे कि सेंट्रल प्रोविंसेस जो है वहां पर ये लोग मेजोरिटी ले आए, बंगाल में मेजोरिटी ले आए, बॉम्बे और यूनाइटेड प्रोविंसेस में भी इनको अच्छी मेजोरिटी मिल गई। हाँ, मद्रास और पंजाब में ये नहीं जीत पाए, वहां पे इनका परफॉर्मेंस खराब था क्योंकि इन दोनों ही प्रांतों में लोकल पार्टीज जो पहले से मौजूद थी उनका काफी दबदबा था और वो सारी पार्टीज या तो कास्ट या फिर कम्युनल के कम्युन कम्युनिटी के आधार पर बनी हुई थी, यानी कि या तो जाति या धर्म के आधार पर कुछ पार्टियां दोनों प्रांत में पावरफुल थी, उनका अच्छा खासा बेस था और उनसे ये स्वराज वाले जो हैं जीत नहीं पाए। तो इन दो प्रांत को छोड़कर स्वराजिस्ट का परफॉर्मेंस पूरे देश में बहुत ही शानदार था। असेंबली में पहुंचने के बाद इनके पास 42 सीट थी, लेकिन इन्होंने मेजॉरिटी हासिल कर ली क्योंकि इन्होंने दूसरे दलों के साथ या जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स जीत कर आए थे उनके साथ गठबंधन कर लिया काउंसिल में। तो उस समय Mohammad Ali Jinnah as an independent जीत कर आए थे, मदन मोहन मालवीय जो हैं ये एक लिबरल के तौर पर जीत कर आए थे। तो इस तरह से इन्होंने कई प्रांत में और केंद्रीय असेंबली में भी मेजॉरिटी हासिल कर ली। कैसे? कोएलिशन बनाकर, गठबंधन बनाकर। मतलब गठबंधन ऐसे कि अगर कोई वोटिंग होगी तो इनको भी कह दिया कि हाँ आप हमारे साथ वोट करना, तो दे वर ऑल ओके, सभी एक पेज पर थे। और इस तरह से इन्होंने कई सारे जो लेजिस्लेशन है वो पास होने से रोक लिए। 1923 और 24 में स्वराजिस्ट और कांग्रेस के कई नेता काफी सारे पदों पर चुने गए, खास करके जो लोकल म्यूनिसिपैलिटीज हैं उनमें। तो जैसे सी आर दास खुद कलकत्ता के मेयर बन जाते हैं, सुभाष चंद्र बोस जो सी आर दास के साथ काम करते थे, by the way Subhash Chandra Bose जो हैं वो सी आर दास को अपना पॉलिटिकल गुरु मानते थे, उन्हीं के अंडर में उन्होंने आते ही जब वो आईसीएस छोड़कर आए थे सुभाष चंद्र बोस, तब दो साल इन्हीं के नेतृत्व के अंदर अंडर उन्होंने काम किया था। तो जब सी आर दास मेयर बने थे उसी समय सुभाष चंद्र बोस जो है ये सीईओ ऑफ कैलकाटा म्यूनिसिपैलिटी बन गए थे। उसके बाद विट्ठल भाई पटेल जो, जो सरदार पटेल के बड़े भाई हैं, वो प्रेसिडेंट ऑफ बॉम्बे कॉर्पोरेशन बने। Vallabh Bhai Patel Ahmedabad municipality president, Rajendra Prasad Patna municipality, Jawaharlal Nehru Allahabad municipality. तो ये सारे ऐसे नेता हैं जो No-Changers के साथ नहीं थे, जो स्वराजिस्ट का हिस्सा नहीं भी थे, तो इन्होंने काउंसिल के चुनाव नहीं लड़े, लेकिन जो लोकल बॉडीज हैं, जो शहरों की म्यूनिसिपैलिटीज हैं, उनके चुनाव इन्होंने लड़ लिया। क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि कांग्रेस ने अपना इस सितंबर दिल्ली सेशन में क्या कहा था कि चुनाव लड़ना है तो लड़ लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसीलिए कांग्रेस के कई नेता इन चुने हुए लोकल बॉडीज में जाते हैं और वहां पर काम करते हैं, जनता की भलाई करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अंग्रेजों को ये सब इतना रास नहीं आया और उन्होंने कुछ ना कुछ प्रॉब्लम करने की कोशिश करी। और ये जो चुनाव जीते थे ना, तो ये एक, एक डेढ़ साल तक ही ये सब रह पाए थे। उसके बाद कई लोगों को हटा दिया गया, कईयों को जेल में डाल दिया। कैसे? देखो 1924 में गवर्नमेंट ने एक कमेटी अपॉइंट करी जिसका नाम था मुड्डीमैन कमेटी। अब इसको एग्जैक्टली प्रोनाउंस कैसे करते हैं मुझे भी नहीं पता। ये एक ब्रिटिश अफसर थे, है ना, ये ब्रिटिश आईसीएस ऑफिसर थे, बहुत हाई लेवल पर सेक्रेटरी लेवल तक पहुंच गए थे। बाद में रिटायर होकर भी यहाँ पॉलिटिक्स में उनको सरकार कोई ना कोई पद पर रखती थी। इनका नाम था सर अलेक्जेंडर मुड्डीमान, ठीक है। शक्तिमान और मुड्डी ऐसे याद रख लेना कि शक्तिमान मुड्डी पर बैठेगा तो मुड्डीमान है। No offence to mister Muddiman, लेकिन अब हम भारतीय विद्यार्थियों की कुछ मजबूरियां हैं कि हमें इस तरह से चीज़ों को याद रखना पड़ता है। तो मुड्डीमान कमेटी जो है इसको क्यों बनाया गया था? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 की समीक्षा करने के लिए। तो याद रखना साइमन कमीशन से पहले भी एक कमेटी बनी थी। आमतौर पे आप लोग क्या याद रखते हो कि 1919 के मॉन्टफोर्ड रिफॉर्म्स को रिव्यू करने के लिए सीधा साइमन कमीशन आया। भाई साहब साइमन कमीशन से पहले भी एक कमेटी बनी थी, उसका नाम था मुड्डीमान कमेटी। तो इसको रिफॉर्म्स इंक्वायरी कमेटी भी कहा जाता था, यानी कि जो रिफॉर्म्स हुए 1919 में उनके ऊपर चर्चा करी जाए। तो इस कमेटी में अलेक्जेंडर मुड्डीमान जो हैं ये हेड थे और Mohammad Ali Jinnah was also a member of this committee. कई सारे भारतीय नेताओं को भी इसमें शामिल किया गया था, लेकिन इस कमेटी में आपस में टकरार हो गई। तो इस कमेटी ने दो रिपोर्ट पब्लिश करी। एक रिपोर्ट जो मेजॉरिटी रिपोर्ट कहलाती है, क्योंकि कमेटी के ज़्यादातर सदस्य इस रिपोर्ट पर उन्होंने साइन किया, तो इसमें ऑफिशियल सदस्य थे, यानी कि जो ब्रिटिश को फेवर करते थे या ब्रिटिश ऑफिसर्स ही थे वो वाले सदस्य, सरकार द्वारा अपॉइंटेड सदस्य। उन्होंने ये कहा कि अभी तक वो सिस्टम स्थापित नहीं हो पाया है जो 1919 के रिफॉर्म्स में स्थापित होना था, तो डायआर्की अभी तक प्रॉपरली स्थापित नहीं हुई है, तो अभी थोड़ा और टाइम देना चाहिए मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स को, 2-3 चुनाव और करवाओ, उसके बाद हम धीरे-धीरे नॉन ऑफिशियल इंडियंस की संख्या को बढ़ा सकते हैं, अभी बढ़ाने की कोई आवश्यकता नहीं है। दूसरी ओर माइनॉरिटी रिपोर्ट छापी गई किसके द्वारा, इसी कमेटी के कुछ सदस्य जो बिल्कुल इन सदस्यों से अलग राय रखते थे। इनका यह मानना था कि 1919 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट या फिर मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स पूरी तरह से फेल हो चुके हैं और हमें चाहिए एक नया संविधान। तो ये रिफॉर्म से कुछ नहीं होगा, एक नया संविधान लाओ और उसमें एक ऐसा प्रोसेस रखो कि धीरे-धीरे 5 साल 10 साल के अंदर भारत में कैसे स्वराज बढ़ेगा, उसके लिए एक ऑटोमेटिक प्रोग्रेस का ढांचा होना चाहिए, एक फ्रेमवर्क होना चाहिए कि भाई 5 साल बाद ये चुनाव होंगे, इसमें भारतीयों का इतना, अ, वो रहेगा इन्वॉल्वमेंट, फिर 5 साल बाद भारतीयों की संख्या बढ़ेगी, इस तरह की बातें इन्होंने कही थी। तो मेजॉरिटी रिपोर्ट यानी कि जो अंग्रेज हैं वो नहीं चाहते थे कि इसमें इतने बड़े बदलाव किए जाएं, वो तो 1919 वाले रिफॉर्म्स को ही सही बता रहे थे और उसी अनुसार आगे चलने का कह रहे थे, जबकि माइनॉरिटी रिपोर्ट वाले जो हैं वो चाहते थे कि पूरा एक रेवोल्यूशनरी चेंज आ जाए, रेवोल्यूशनरी नहीं, चलो रेवोल्यूशनरी वर्ड गलत होगा इस्तेमाल करना, कि एक नया कॉन्स्टिट्यूशन आए। बेसिकली ये चाहते थे एक नया संविधान जिसमें भारतीय लोगों को मिले स्वराज। तो ये सब चल रहा था। इसी बीच महात्मा गांधी को जेल से रिहा कर दिया जाता है। 5 फरवरी 1924 को 2 साल तक जेल में रहने के बाद गांधी जी जेल से निकलते हैं बाहर। उनकी तबीयत खराब थी इसलिए उनको जल्दी छोड़ दिया, बाकी सजा तो 6 साल की हुई थी। गांधी जी जैसे ही बाहर आते हैं तो वो देखते हैं कि मेरे पीछे ये कांग्रेस में क्या हो रहा है, कई सारे नेता काउंसिल में जा चुके हैं और काउंसिल के अंदर काम रोक रहे हैं। तो इन्होंने कहा कि देखो ये चीज़ गलत है, काउंसिल में एंट्री नहीं करनी चाहिए थी और ना ही काउंसिल में जाकर काम अटकाओ। अगर काउंसिल में पहुंचे ही हो तो फिर वहां पर कानून को मत अटकाओ, लेजिस्लेशन में रोड़े मत अटकाओ, ये दोनों ही चीजें गलत है। पहली बात तो आपको काउंसिल में जाना ही नहीं था और दूसरी बात वहां पहुंच गए हो तो काम को मत रोको, ठीक है। तो इनको, इनको ये लगा कि obstructing the work in councils जो है वो हमारे सत्याग्रह के और अहिंसा के सिद्धांतों पर खरा नहीं उतरता। तो गांधी जी काउंसिल एंट्री और ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ वर्क के बिल्कुल फेवर में नहीं थे, ये बात याद रखना। तो गांधी जी भी जो है वो नो चेंजर थे, Pro-Changers नहीं थे। और गांधी जी को सरकार ने छोड़ा ही इसी कारण से था। मतलब बाद में ये चीजें रिपोर्ट्स वगैरह सामने आती हैं तो उस समय बॉम्बे की सरकार ने अपने वाइसरॉय को एक चिट्ठी लिखी थी और एक रिपोर्ट लिखी थी, उसमें ये बात कही गई कि हम हमें पूरा ऐसा अंदेशा है कि गांधी जी बाहर निकलकर स्वराजिस्ट को बुरा भला कहेंगे और कहेंगे कि ये स्वराजिस्ट सच्चे कांग्रेसी नेता नहीं है, देशभक्त नहीं है, इस तरह की बातें कहेंगे, और क्या होगा कि ये जो इन्होंने आंदोलन चलाया था ये पूरा कमजोर हो जाएगा और नेशनल मूवमेंट ओवरऑल कमजोर हो जाता है। तो इससे क्या होगा कि एक तो स्वराजिस्ट की इमेज खराब होगी क्योंकि गांधी जी बहुत बड़े नेता हैं, तो स्वराजिस्ट को जब बुरा भला कहेंगे गांधी जी तो इनका लेजिस्लेचर के अंदर जो स्टैंडिंग है, मतलब ये जो कहते हैं कि हम चुनाव जीत कर आए हैं, इनकी पावर थोड़ी सी कम होगी, ये शांत हो जाएंगे ऑटोमेटिकली। ऐसा बॉम्बे की सरकार या अंग्रेजी सरकार का उद्देश्य था। और ये बात बिल्कुल फैक्ट है क्योंकि बाद में जो पेपर्स पब्लिक किए गए उसमें तत्कालीन वाइसरॉय रीडिंग ने लंदन में स्थित सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को एक चिट्ठी लिखी थी, वो भी रिकॉर्ड्स में सामने आई, उसमें भी उन्होंने ये बात लिखी है, the probability of a split between Swarajist and Gandhi is increasing. और हमें ऐसा लगता है, यानी कि अंग्रेजों को ऐसा लगता है कि स्वराजिस्ट जो हैं वो अपना पूरा पावर अब गांधी जी के खिलाफ लगा देंगे। ठीक है, तो गांधी उनको पसंद नहीं है स्वराजिस्ट को कि गांधी जी कांग्रेस के सबसे बड़े नेता हैं, तो हमें ऐसा लगता है कि गांधी जी को हटाने के लिए ये पूरी एनर्जी लगाएंगे और कुल मिलाकर कांग्रेस में फूट पड़ेगी, कांग्रेस टूट जाएगी। लेकिन गांधी जी बहुत ही स्मार्ट आदमी थे, उनको ये सब समझ में आ गया पहले ही बाहर निकलते ही कि ये मेरे को किस पर्पस से शायद छोड़ रहे हैं या फिर क्या चाहते हैं ये मुझसे। तो गांधी जी ने बाहर जाते ही स्वराजिस्ट को कुछ भी नहीं कहा। इन्होंने स्वराजिस्ट के साथ एक मीटिंग करी और कांग्रेस के दूसरे नेता जो No-Changers थे उनको भी बुलाया मीटिंग में और कहा कि देखो अब काउंसिल में एंट्री करनी तो नहीं थी, लेकिन अब तुमने चुनाव लड़ लिया है, काउंसिल में पहुंच ही गए हो, अब फिर कांग्रेस तुम्हें हटा दे, पार्टी से निकाल दे, तुम्हारे खिलाफ कुछ काम करे, दैट इज नॉट गुड, दुनिया में एक अच्छा संदेश नहीं जाएगा, हमें एकता रखनी चाहिए और अब जब तुम पहुंच ही गए हो तो फिर वहां पर जाकर काम करो, अब तुम मचाओ। तो यहां पर हम क्या देखते हैं कि गांधी जी अपनी पॉलिसी को थोड़ा फ्लेक्सिबल कर देते हैं, he is accommodating of the Swarajists demands. तो इस तरह से गांधी जी कह देते हैं कि अब विड्रॉ नहीं करना है काउंसिल से। इनका मानना था कि अगर अब हम हमारे नेताओं को सदन से वापस बुला लेंगे काउंसिल से तो फिर ये ऐसा लगेगा कि हम कमज़ोर हैं और ब्रिटिश लोगों के सामने हमें अपनी कमज़ोरी बिल्कुल भी नहीं दिखानी है, और अगर हम विड्रॉ कर लेंगे तो उन सीटों पर कौन चुनकर जाएगा, ऐसे भारतीय लोग जो पूरी तरह से ब्रिटिश के साथ हैं, और इससे एक ब्रिटिश सरकार अपनी तानाशाही को बरकरार रखेगी और ये कहेगी कि देखो हमने तो सारे कानून काउंसिल में पास करवाए हैं। तो ये गांधी जी नहीं चाहते थे, तो इन्होंने बैठकर स्वराजिस्ट के साथ सुलह कर ली और अपनी पुरानी फिलोसॉफी के खिलाफ जाते हुए स्वराजिस्ट को अकोमोडेट किया। और ये देखकर अंग्रेज सरकार बिल्कुल तैश में आ गई। अंग्रेजों को लगा था कि ये तो कांग्रेस पार्टी टूट जाएगी, जबकि गांधी जी ने तो बाहर जाकर कांग्रेस को जोड़ दिया। तो इससे गवर्नमेंट क्या करती है कि अब दूसरे तरीकों पर आ जाती है, वही पुराने तरीके रॉलेट एक्ट जैसे कि सिविल लिबर्टीज पर हमला बोलो। सिविल लिबर्टीज पर हमला मतलब ये सरकारों का एक पुराना टाइम टेस्टेड तरीका है कि सिविल लिबर्टीज पर हमला बोलने के लिए कानून सख्त कर दो कि स्टेट को खतरा है, टेररिस्ट का खतरा है, और उसके नाम पर सारे नेताओं को अरेस्ट कर लिया गया, इंक्लूडिंग सुभाष चंद्र बोस, अनिल बरन रॉय, एस सी मित्रा। ये सारे जो हैं ये बंगाल लेजिस्लेचर के सदस्य थे। सुभाष चंद्र बोस जो कैलकाटा म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन में थे सीईओ, इन सबको अरेस्ट कर लिया गया ये कहकर कि आप या तो आतंकवादियों को सपोर्ट कर रहे हो या फिर आप देश में माहौल खराब कर रहे हो। तो इस तरह के सख्त कानूनों को लाकर इन्होंने सभी बड़े नेताओं को, खास करके जो swarajists थे, उनको जेल में डालना शुरू किया। तो 25 अक्टूबर 1924 को सरकार ने एक ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट किया। ऑर्डिनेंस समझते हो ना, जिसके लिए कोई कानून के लिए सदन में जाने की जरूरत नहीं है, वाइसरॉय अपने स्तर पर ऑर्डिनेंस ला सकता है। और इस ऑर्डिनेंस के तहत सभी सीनियर कांग्रेस लीडर्स के घरों पर, ऑफिसेस पर छापे मारे गए, तलाशियां ली गई और कईयों को जेल में डाल दिया गया। इन रेड्स और इस नए ऑर्डिनेंस के ऊपर लिखते हुए गांधी जी ने अपनी जो मैगजीन थी यंग इंडिया, उसमें इन्होंने लिखा कि रॉलेट एक्ट चाहे नाम के लिए खत्म हो चुका है, लेकिन वो स्पिरिट में अभी भी जिंदा है और हमेशा बना रहेगा। तो जब तक अंग्रेजी हुकूमत भारतीय लोगों के खिलाफ काम करती रहेगी, उनके खिलाफ काम करना चाहेगी, तब तक रॉलेट एक्ट नाम के नहीं तो उसी तरह के कई सारे कानून आते रहेंगे नए एडिशंस में और वो हम पर जुल्म ढाते रहेंगे। नवंबर 1924 में गांधी जी ने swarajists और No-Changers के बीच का झगड़ा ऑफिशियली समाप्त कर दिया। एक जॉइंट स्टेटमेंट जारी किया गया सी आर दास और मोतीलाल नेहरू के द्वारा कि swaraj party जो है वो लेजिस्लेचर में काम करेगी एज पार्ट ऑफ कांग्रेस। तो अब हम अलग पार्टी नहीं है, हम पूरी तरह से कांग्रेस का ही हिस्सा हैं। दिसंबर 1924 में कर्नाटका के बेलगाम में कांग्रेस का सेशन होता है और ये इकलौता सेशन है जिसमें गांधी जी प्रेसिडेंट थे कांग्रेस के। तो ये याद रख लेना कि ये Belgaum session was the only one जहां पर गांधी जी को कांग्रेस सेशन की अध्यक्षता दी जाती है। इस सेशन में भी फिर से एक जॉइंट स्टेटमेंट जारी किया जाता है और जो स्वराजिस्ट नेता हैं उनको अकोमोडेट करने के लिए ज़्यादातर जो सीट्स हैं कांग्रेस वर्किंग कमेटी की वो उन्हें दे दी जाती हैं। तो कुल मिलाकर स्वराजिस्ट फिर से पार्टी में पूरी तरह से इंटीग्रेट हो जाते हैं और अब लेजिस्लेचर के अंदर वो swarajist party नहीं बल्कि कांग्रेस के रूप में काम करेंगे। मार्च 1925 में विट्ठल भाई पटेल, जो सरदार पटेल के बड़े भाई थे, उनको लेजिस्लेटिव असेंबली का प्रेसिडेंट चुन लिया जाता है। He was the president of the central legislative assembly. ये स्वराजिस्ट के लिए एक बहुत बड़ी विक्ट्री थी। तो अब सदन का जो अध्यक्ष, सदन का जो प्रेसिडेंट है वो एक भारतीय व्यक्ति है। He is a congressman, he is a Swarajist, Vitthal Bhai Patel. साथ ही साथ लेजिस्लेटिव काउंसिल के जो सदस्य हैं जैसे मोतीलाल नेहरू, ये अपने एजेंडा पर बिल्कुल अमल करते हुए ऐसा प्रस्ताव लेकर आए सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में कि भारत को एक नवी, नया संविधान देना होगा और अल्टीमेटली जो पावर है वो भारत को ट्रांसफर करना होगा। It there will be a transfer of power to India. और ये प्रस्ताव sixty four is to forty eight से पास हो गया। तो आप देख रहे हो 42 सीट लेकर आए थे, लेकिन वहां जाकर इन्होंने कोएलिशंस बनाए तो इनको 64 वोट मिल गए इस पर। तो कुल मिलाकर सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में ये प्रस्ताव पारित हो जाता है सक्सेसफुली कि भारत के लिए एक नया संविधान बनना होगा। सितंबर 1925 में फिर से ऐसा ही प्रस्ताव इन्होंने लाया और इस बार तो इनको 72 वोट्स मिल गए अगेंस्ट 45। तो इस तरह से दो बार सरकार की किरकिरी हो जाती है, यानी कि ब्रिटिश हुकूमत की किरकिरी हो जाती है। फिर इन्होंने बजटरी ग्रांट्स को भी ओके नहीं होने दिया। जो बजट का प्रस्ताव है उस पर वोटिंग होती है तो उसको इन्होंने ओके नहीं किया। तो यहाँ पर भी सरकार को ह्यूमिलिएशन फेस करना पड़ा। भाई 5 साल से ब्रिटिश सरकार क्या कह रही थी कि देखो हम तो सारा काम लेजिस्लेटिव असेंबली के थ्रू कर रहे हैं, क्योंकि उनके फेवर के लोग वहां पर बैठे थे तो वो सब कुछ पास कर देते थे। अब ये स्वराजिस्ट जो है कुछ पास नहीं होने देते थे। तो विट्ठल भाई पटेल ने उस समय सरकार के लिए एक स्टेटमेंट दिया था, we want you to carry on the administration of this country by veto and by certification.
We want you to treat the GOI Act as a scrap of paper which I am sure it has proved to be. तो विट्ठल भाई पटेल ने ये सरकार को कहा कि आपको सरकार चलानी है तो आपको वीटो से चलानी पड़ेगी, वाइस रॉय के पास जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स हैं उनसे चलाओ आप। आप ये कहकर नहीं चला सकते कि भारतीय लोग सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में बैठकर भारत की सरकार चला रहे हैं, क्योंकि वो बिल्कुल झूठ है। जीओआई एक्ट ऑफ 1919 एक कागज का टुकड़ा है और उससे कोई भी भारत में सेल्फ गवर्नेंस नहीं मिलती है। तो हमें जो चाहिए वो एक नया संविधान है और उसके लिए हम काम करते रहेंगे। अब सब कुछ बढ़िया चल ही रहा था, इस बीच में स्वराजिस्ट को एक बहुत बड़ा झटका लगता है। सी आर दास की मृत्यु हो जाती है 16 जून 1925 को, और इसके बाद ब्रिटिश जो हैं वो अपने डिवाइड एंड रूल वाले पूरे कार्यक्रम पर एकदम तेजी के साथ आ जाते हैं। ब्रिटिश क्या करते हैं, इस समय कम्युनलिस्ट जो सोच वाले नेता हैं उनको बढ़ावा देना शुरू करते हैं। तो दोनों हिंदू और मुस्लिम नेताओं में जिनकी कम्युनल सोच थी, ऐसे नेताओं को बहुत हवा दी जाती है, ब्रिटिश सपोर्ट दिया जाता है। और सभी पार्टियों में, चाहे कोई भी पार्टी हो, मुस्लिम लीग, कांग्रेस, स्वराजिस्ट, इसमें जो भी कम्युनल विचारधारा रखता था अचानक से वो काफी हावी होने लग जाता है। स्वराजिस्ट के साथ एक और बहुत बड़ी समस्या ये थी कि लेजिस्लेचर्स के अंदर, यानी कि सदन के अंदर तो वो अपनी पॉलिसी बहुत एग्रेसिवली चलाते थे, लेकिन उसके बाहर जमीनी स्तर पर जनता के बीच में उनका कोई कनेक्ट नहीं था। मतलब कनेक्ट ठीक है था थोड़ा बहुत, बट काम ज्यादा कुछ नहीं था। तो जो मास पॉलिटिकल वर्क चाहिए, यानी कि जमीनी स्तर पर जो नेताओं को काम करना होता है, वो कर नहीं पाए। उनका पूरा ध्यान लेजिस्लेचर पर सदन में ही था और जो भी वो बयान देते थे वो सब न्यूज़पेपर के माध्यम से ही उनका काम चलता था। They were not holding big rallies. ऐसा नहीं है कि सी आर दास जाकर बड़ी बड़ी रैलियां कर रहे हैं या फिर हजारों लाखों लोग उनके पीछे चल पड़े हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, ये नहीं होता था। इनका जो टारगेट था वो फोकस्ड था कि लेजिस्लेचर में काम करना है, तो ये उसी में रह गए और इसीलिए इनको जनता का बहुत बड़े स्तर पर सपोर्ट नहीं मिल पाया, यानी कि आम आदमी कह रहा हूं मैं जनता में। दूसरी ओर ब्रिटिश सरकार तो अपना काम कर ही रही थी पूरी तेजी से कि सभी के बीच में फूट डाली जाए। तो स्वराजिस्ट के अंदर भी बहुत सारे लोगों की आपस में बनती नहीं थी क्योंकि सबके सोच अलग थी। कोई मॉडरेट सोच का था, वो कहता था कि अहिंसा का पथ फॉलो किया जाना चाहिए। कई मिलिटेंट स्वराजिस्ट थे जिनका ये मानना था कि नहीं, आज़ादी के लिए कोई भी रास्ता ठीक है, चाहे बम भी ना फेंकने पड़ जाएं, जैसे भगत सिंह ने किया था। तो इस तरह की सोच रखने वाले भी बहुत थे। तो इनके बीच में आपस में फूट डाली गई, हिंदू और मुस्लिम्स जो हैं वो फूट डाली, तो पार्टी बिखरनी शुरू हो जाती है। और बंगाल में एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल लॉस इनको ये होता है कि Swaraj party जो है ये किसानों का सपोर्ट नहीं करती। किसान और जमींदारों के बीच में एक इशू चल रहा था उस समय जिसमें ये जमींदार का सपोर्ट करते हैं, किसानों का नहीं करते। तो इसके कारण से जो मुस्लिम मेंबर्स हैं Swaraj party के वो सब छोड़ देते हैं, क्योंकि ज़्यादातर मुस्लिम मेंबर्स जो हैं वो किसान थे, किसानों का उनका बेस था, तो इसीलिए मुस्लिम मेंबर्स का सपोर्ट इनसे चला जाता है। और अगेन यहाँ पर हिंदू मुस्लिम का जो मामला है वो थोड़ा बढ़ जाता है, कम्युनल डिस्कॉर्ड आ जाता है पार्टी के अंदर। Swaraj party में सी आर दास की डेथ के बाद एक और बहुत बड़ा बदलाव होता है, कुछ नए नेता ज्यादा हावी हो जाते हैं। एम सी केलकर और एम आर जयकर जैसे नेता, इनको रिस्पॉन्सिविस्ट कहा जाता है क्योंकि ये रिस्पॉन्ड करते थे, मतलब ये सिचुएशन के प्रति रिस्पॉन्स देना चाहते थे। ऐसा नहीं है कि शांति से बैठे रहो, ऑब्स्ट्रक्ट मत करो। इनका ये कहना था कि काम मत रोको, जहां पर भी ब्रिटिश सरकार आपको बुलाती है और आपको मौका मिलता है कि आप किसी ऑफिस में चुनाव जीत कर या जैसे भी आप पद पर बैठ सकते हो उस पद पर जाओ, मेयर बनो, कमिश्नर बनो, जो आप बन सकते हो बनो, ऑफिस पर जाओ और जनता का काम करो, वर्क ऑन रिफॉर्म्स। ये इनकी सोच थी। तो ये जो रिस्पॉन्सिविस्ट हैं ये थोड़े से हावी हो जाते हैं और ये सरकार को भी ज्वाइन कर लेते हैं। सेंट्रल प्रोविंसेस में ये गवर्नमेंट को ज्वाइन कर लेते हैं और कांग्रेस पार्टी से थोड़ा सा अलग हो जाते हैं। तो रिस्पॉन्सिविस्ट और कम्युनल डेवलपमेंट्स के कारण लाला लाजपत राय और मदन मोहन मालवीय जैसे लोग जो इन स्वराजिस्ट को पहले सपोर्ट किया करते थे वो अपने आप को swaraj party से पूरी तरह से दूर कर देते हैं, क्योंकि इनका ये कहना था कि ये सरकार को ज्वाइन करना गलत है, जहां पर भी आपको पद मिल रहा है आप वो पद पर बैठ रहे हो, ये भी गलत है। तो इस तरह से बड़े-बड़े पुराने नेता स्वराजिस्ट पार्टी से दूर होते हैं। नवंबर 1926 में swaraj party फिर से चुनाव लड़ती है, 3 साल बाद फिर चुनाव थे, लेकिन इस बार पार्टी बहुत ही कमजोर थी, डीमोरलाइज थी और आपस में ही इनमें फूट पड़ी हुई थी। हिंदू मुस्लिम कम्युनल फोर्सेस बहुत तेजी से बढ़ रहे थे और गवर्नमेंट के प्रति जो लॉयल लोग थे वो बहुत ही हावी हो रहे थे। तो ऐसे में स्वराजिस्ट पार्टी सीट तो जीतती है लेकिन थोड़ी सी कमजोर पड़ जाती है। तो 40 सीट सेंटर में फिर भी ये जीत गई और मद्रास काउंसिल में आधी सीट इन ये जीत जाते हैं, लेकिन बाकी सारे प्रांत में जहां पिछली बार ये जीते थे जैसे कि बंगाल, सेंट्रल प्रोविंसेस, वहां पर ये बुरी तरह हारते हैं। तो इस बार प्रांत में इनका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है, लेकिन सेंट्रल स्तर पर सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में अभी भी ये 40 सीटें जीतने में सफल रहते हैं। लेकिन इसी चुनाव में कई प्रांत में हिंदू और मुस्लिम कम्युनलिस्ट सोच रखने वाले नेता चुनाव जीत जाते हैं। तो ये नेता जो ऑलरेडी हावी हो रहे थे ये जीत जाते हैं, कई सारे swaraj party से अलग भी हो गए थे, इनमें इनको भी अच्छी खासी जीत मिल जाती है। तो इस बार swaraj party 40 सीटों के साथ कोएलिशन नहीं बना पाती। सीट तो इनकी पिछली बार भी 42 थी, लेकिन फिर भी ये 60-70 वोट तक अपने साथ ले जाते थे क्योंकि दूसरों के साथ गठबंधन कर पाते थे। लेकिन इस बार गठबंधन करने लायक नेता ही नहीं थे, जो नेता थे दूसरे चुनकर आए थे वो सारे इनके खिलाफ थे, हिंदू मुस्लिम कम्युनलिज्म में विश्वास रखने वाले नेता थे। लेकिन अपने 40 सदस्यों के दम पर भी ये कई सारे सरकारी काम को अटका देते हैं, कई बिल्स को इन्होंने रोक दिया, कई सारे एडजर्नमेंट मोशंस इन्होंने पास किए और सरकार के द्वारा प्रस्तुत किए गए कई बिल्स को इन्होंने पास नहीं होने दिया। इनमें सबसे फेमस था पब्लिक सेफ्टी बिल। तो पब्लिक सेफ्टी बिल बहुत ही ड्रेकोनियन था, इसमें भी रॉलेट एक्ट की तरह ही बहुत सारे कानून थे कि जनता में किसी को भी शक के बिना पर जेल में डाला जा सकता है, उस पर आतंकवाद के आरोप लगाए जा सकते हैं। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इसी बिल पर जब चर्चा हो रही थी तब भगत सिंह ने और बटुकेश्वर दत्त ने सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में वो बम फेंका था। तब पब्लिक सेफ्टी बिल पर और एक ट्रेड डिस्प्यूट बिल है, दो बिल की चर्चा हो रही थी। और ये बिल लाया क्यों गया था? क्योंकि 1924 के बाद सोशलिस्ट मूवमेंट भारत में बहुत तेज हो गया था। हम इस पर भी एक अलग क्लास लेंगे। सोशलिस्ट कम्युनिस्ट मूवमेंट जो है वो बहुत तेज होता जा रहा था। कई सारे विदेशी लोग भारत में आकर कम्युनिस्ट मूवमेंट को बढ़ावा दे रहे थे, क्योंकि रशिया में क्या हो चुका था, रशियन रेवोल्यूशन, और उसमें जो कम्युनिस्ट पार्टी थी वहाँ की, सोवियत यूनियन की, वो दुनिया के कई देशों में इस तरह के सोवियत सरकारें या कम्युनिस्ट सरकारें स्थापित करना चाहती थी। तो उसने भारत में भी कई लोगों को ऐसा सपोर्ट देना स्टार्ट किया। तो भारत में कई सारे जर्मन कम्युनिस्ट, कई सारे रशियन फॉरेन आकर कम्युनिस्ट लोग यहाँ पर रहने लग गए और उनको सरकार डिपोर्ट करना चाहती थी, उनको अरेस्ट कर कर वापस अपने देश भेजना चाहती थी। इसीलिए सरकार ये पब्लिक सेफ्टी बिल काफ़ी एग्रेसिवली लाना चाह रही थी। लेकिन राष्ट्रीय आंदोलन के सभी नेताओं ने कहा कि देखो, ये बिल आप ला तो विदेशियों के नाम पर रहे हो, लेकिन अल्टीमेटली इससे भारतीय नेताओं को जेल में डाला जाएगा, हमारा आंदोलन आप कमजोर करोगे। लाला लाजपत राय ने तो ये भी कह दिया था कि भारत को बोल्शेविज्म या कम्युनिज्म से कोई खतरा नहीं है, हमें तो केवल इंपीरियलिज्म से खतरा है। तो इसीलिए सबसे बड़ा डेंजर क्या है? कैपिटलिस्ट और एक्सप्लॉइटर्स, यानी कि ब्रिटिश सरकार जो हमारा आर्थिक रूप से खून चूस रही है यहाँ पर, तो इस सरकार से हमें खतरा है। हमें कम्युनिज्म या बोल्शेविज्म, जो मतलब सोवियत यूनियन वाला फिलोसॉफी था बोल्शेविज्म, उससे हमें कोई खतरा नहीं है। मार्च 1929 में जब सरकार पब्लिक सेफ्टी बिल को पास नहीं करवा पाई तो उसने अपने स्तर पर बड़ा क्रैकडाउन किया। कम्युनिस्ट ट्रेड यूनियन नेताओं को डायरेक्टली जेल में डाल दिया, कई लेफ्ट विंग नेताओं को अरेस्ट कर लिया गया। गांधी जी ने और कांग्रेस के नेताओं ने इसका विरोध किया कि आप पब्लिक सेफ्टी बिल पास नहीं करवा पा रहे तो ड्रेकोनियन तरीके से वैसे ही आप अरेस्ट कर रहे हो लोगों को। और आपको एक बात और बता दूं कि यही वो टाइम है जब भगत सिंह ने और बटुकेश्वर दत्त ने असेंबली में बम फेंके थे। टू बी स्पेसिफिक डेट थी 8 अप्रैल 1929, और ये दो बिल थे, एक तो ट्रेड यूनियन डिस्प्यूट बिल और ये पब्लिक सेफ्टी बिल, इन पर चर्चा चल रही थी। 1930 में स्वराजिस्ट की कहानी फाइनली समाप्त होती है। जितने भी स्वराजिस्ट लीडर्स थे इन्होंने लेजिस्लेचर्स का बॉयकॉट कर दिया, बहिष्कार कर दिया, क्योंकि कांग्रेस ने 1930 में लाहौर रेजोल्यूशन पास किया, पूर्ण स्वराज की डिमांड करी और सविनय अवज्ञा आंदोलन, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट कर दिया जाता है। और इसके तहत नॉन कॉपरेशन भी है, असहयोग भी है, तो ऑब्वियसली ब्रिटिश सरकार से तो सहयोग करोगे नहीं, लेजिस्लेचर छोड़ दिया गया। तो ये swaraj party की कहानी थी जो 1923 में शुरू होती है, 1922 में शुरू होती है और 1930 में समाप्त हो जाती है। अब दूसरी तरफ इतने साल तक ये No-Changers क्या कर रहे थे, तो देखो No-Changers हाथ पे हाथ धरे नहीं बैठे थे, इन्होंने बहुत काम किया। इस 1920s के दशक में गांधी जी के सपोर्ट वाले कई नेताओं ने आश्रम खोले जहां पर आ, महिला पुरुष सभी आकर काम करते थे। कई आदिवासी समुदायों के बीच में जन जागृति फैलाई गई, जो छुआछूत की समस्या है उससे निदान पाने के लिए लोगों में अवेयरनेस फैलाई गई। खेड़ा और बारडोली जैसे एरियाज में कई सारे आश्रम बन गए जहां पर लोग आकर काम करते रहते थे और यहाँ पर कोई छुआछूत प्रैक्टिस नहीं होता था। बेसिकली गांधी जी का जो साउथ अफ्रीका वाला आइडिया था वो यहाँ पर वो लेकर आए थे और इस तरह के उन्होंने कई आश्रम खोले। आगे भी आप देखोगे कि गांधी जी वर्धा आश्रम खोलते हैं, साबरमती आश्रम चल ही रहा था, चरखा और खादी को बढ़ावा दिया गया बहुत ज़्यादा। कई सारे राष्ट्रीय स्कूल और कॉलेजेस स्थापित किए गए जहां पर बच्चे पढ़ाई लिखाई करते थे जो अंग्रेजी स्कूलों में नहीं जाना चाहते थे। तो No-Changers भी पीछे 6-7 साल अच्छा काम कर रहे थे, लेकिन जो 1920s का दशक है राष्ट्रीय आंदोलन का, उसमें हावी ज़्यादा स्वराजिस्ट थे, क्योंकि वो मतलब आप समझ ही गए ना कि लेजिस्लेटिव असेंबली में ज़्यादा काम कर रहे हैं। इधर No-Changers ने हिंदू मुस्लिम एकता के लिए भी बहुत सारा काम किया, छुआछूत हटाने के लिए, विदेशी कपड़े का बहिष्कार, फ्लड रिलीफ में बहुत काम किया। और ये कंस्ट्रक्टिव वर्कर्स जो हैं आगे चलकर जब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू होगा ना, उसमें बहुत काम आएंगे। तो ये जो No-Changers और इनके साथी थे, इन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की रीढ़ बनकर आगे काम किया। They were the basic organisers, क्योंकि ग्रास रूट लेवल पर, गांव के स्तर पर जो कार्यकर्ता थे वो इन No-Changers के कारण तैयार हुए थे। तो इसकी कहानी हम जानेंगे अगले लेक्चर में। सिविल डिसोबीडियंस, लाहौर रेजोल्यूशन, ये सब मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ाने वाला हूँ। इस लेक्चर का पीडीएफ आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप UPSC एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो देखो, भारत के बेस्ट एजुकेटर्स Unacademy पर लाइव पढ़ाते हैं। यहाँ पर बहुत सारी स्पेशल क्लासेस होती हैं, फ्री हैं, आप उनको देखिए। मेरी दो स्पेशल क्लासेस सैटरडे को होने वाली हैं, उनके लिंक आपको नीचे पहले कमेंट में मिल जाएंगे। Do join them. अगर आपसे कहीं पर भी कोड मांगा जाता है Unacademy प्लेटफॉर्म पर, कहीं पर भी आपसे कोई अनलॉक कोड या रेफरल कोड मांगा जाता है, जस्ट यूज द कोड महिपाल, सारा फ्री कंटेंट आपके लिए अनलॉक हो जाएगा। बहुत सारी हम टेस्ट सीरीज चलाते हैं फ्री में, उनको भी आप ज्वाइन कीजिए। आइकॉनिक और प्लस दो यहाँ पर सब्सक्रिप्शन है, तो अगर आप चाहते हैं कि एक प्रॉपर टाइम टेबल के साथ आपकी तैयारी हो तो आप सब्सक्रिप्शन ले लो। तो आइकॉनिक और प्लस में फ़र्क क्या है? आइकॉनिक में आपको पर्सनल गाइडेंस दी जाएगी एक मेंटोर के द्वारा, जो आपके जीएस मेंस आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस भी करवाएंगे। जो भी कोर्स आप लेते हैं प्लस या आइकॉनिक, उसमें आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप महिपाल कोड यूज़ करके उसे अवेल करेंगे। और याद रखिए, ऑप्शनल की तैयारी भी यहाँ पर करवाई जाती है, लेकिन अभी ऑप्शनल और जीएस के कॉम्बो सब्सक्रिप्शन पर बहुत अच्छा डिस्काउंट चल रहा है, 45% डिस्काउंट, जिसमें से 10% आपको तभी मिलेगा जब आप महिपाल कोड यूज़ करें। तो इसमें आपको test series, classes, optional, optional की टेस्ट सीरीज सब कुछ मिल जाएगा just for forty nine thousand six hundred eighty rupees for one year and seventy two thousand rupees for two year. Course join करने का फायदा यह है कि आप बैच को ज्वाइन कर सकते हो। बैच में क्या होता है, टाइम टेबल बनाया जाता है। तो जैसे अगर मान लो आपका टारगेट है 2023 का एग्जाम, तो टू ईयर बैच आपने ज्वाइन कर लिया, उसमें आपकी रेगुलर टाइम टेबल अनुसार क्लास होंगी। सुबह नौ बजे इसकी क्लास, दस बजे इसकी क्लास, शाम को ये वाले सब्जेक्ट की क्लास। तो आपके पास एक टाइम टेबल रहेगा, एक रेगुलरिटी आपकी पढ़ाई में बनी रहेगी। और अभी नेक्स्ट मंथ यानी अगस्त में मेरा मिडिवल history का कोर्स आ रहा है, तो अगर आप प्लस सब्सक्राइबर हैं तो आप मेरा कोर्स भी देख सकते हैं। तो मिडिवल history का कोर्स है, इसमें हम बारह घंटे में पूरी मिडिवल history पढ़ने वाले हैं। तो this will be part of the Phoenix batch. तो जो फिनिक्स बैच में है वो तो देख ही सकते हैं, बाकी भी कोई भी सब्सक्रिप्शन जिसके पास है वो भी आकर देख सकता है इन क्लासेस को। इस मिडिवल history के कोर्स का लिंक नीचे आपको सबसे पहले मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, उसको जरूर ज्वाइन कीजिए अगर आप प्लस सब्सक्राइबर हैं। Do watch these medieval history lectures, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मिडिवल को इग्नोर मत किया करो, बहुत सारे लोग इग्नोर करते हैं मिडिवल एंशिएंट को। Unacademy के सभी सब्सक्रिप्शन पर ईएमआई ऑप्शन अवेलेबल है, तो आप एक छोटा अमाउंट पे करके हर महीने अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं। बीस किताबों का सेट, जीएस की किताबों का सेट आपको फ्री में मिलेगा, ये एक बहुत बड़ा एडेड बेनिफिट है। हर रविवार को कॉम्बैट होता है, कॉम्बैट में हिस्सा लेकर आप ये सारे सब्सक्रिप्शन फ्री में अवेल कर सकते हो। It's kind of a scholarship test, यहाँ पर आप स्कॉलरशिप जीतोगे।
और इसमें आपको कोड मांगा जाए तो ये वाला कोड यूज़ कर लेना। लेकिन आप कॉम्बैट में आप अच्छी रैंक तभी ला सकते हो जब डेली इन टेस्ट सीरीज में प्रैक्टिस करो। डायरेक्टली संडे को जाकर टेस्ट दोगे तो टॉप रैंक नहीं आने वाली है। बहुत सारे लोग आते हैं इसमें, हज़ारों एस्पिरेंट्स होते हैं, भारत के बेस्ट एस्पिरेंट्स फाइट कर रहे हैं, तो उनके सामने अगर आपको अच्छी रैंक लानी है तो you have to prepare every day. तो Pathfinder टेस्ट सीरीज जो है इसका लिंक भी नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, कमेंट में, उसको ज्वाइन करो। Pathfinder टेस्ट सीरीज से डेली अपनी प्रैक्टिस करो, स्कोर बढ़ाओ और फिर रविवार को जाकर कॉम्बैट में टॉप रैंक लेकर आओ। Thank you very much for watching this. Have a great day.